कुद्रत जब अपने बर आती है तो इनसान बेबस और लाचार नजर आता है इनसान की ये बेचारगी और लाचारगी इस वक्त गुजरात के बड़ोदा में नजर आ रही है यहां के आस्मान में डेरा जमाए बादलों ने बारिश की रूप में ऐसी तबाही बरपाई कि पूरा बड़ोदा लहरों पर तैरता नजर आने लगा सडके दरिया और शेहर समंदर में तब्दील हो गया सडक, रेल और हवाई यातायाद सब थप पड़ गया स्कूल कॉलेजों के बच्चों समेथ सैक्डों लोग, सडकों, घरों और अस्पतालों में फंस गए लोगों की जान बचाने और उन्हें सुरक्षि जगों पर पहुँचाने के लिए एंडियारेफ की कई टीमों को उतारना पड़ गया भारी बारिश के बाद उफनाई विश्वामित्री नदी ने तड़ बंध तोड़ कर विहाईशी इलाखों का रुख कर लिया नतीजा ये हुआ कि उसकी गोद में रहने वाले तीन सो मगरमच्चों के सामने भी संकट खड़ा हो गया उन में से कई तो सैलाब के साथ बहकर इंसानों की बस्ती में जा पहुँचे इनी में से एक मगरमच्च वड़ोदा की राजहन सोसाइटी में नजर आए सोसाइटी में भरे बारिश के पानी में मगरमच्च तैरता हुआ दिखाई दिया ये मगरमच पानी में ही भसे कुछ कुछ कुटों पर हमला करता दिखा खबर पाकर वॉके पर पहुँची वन विभा की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद इस पर काबू पाया बडोद्र के सावली तालुका में भी सैलाब का कहर देखने को मिला यहां के धंतेज गाव के पास की कराड नदी का पानी सलको और पुलों के उपर से बहता नजर आया एक युवक ने इस सैलाब को पार करने की कोशिश की तो लहरों ने उसे सबक सिखा दिया उसकी सीना जोरी का नतीज़ा यह हुआ कि लहरों ने उसे उठा कर नदी के तेज बहाव में पटक दिया अलाकि युवक तहराख था और वो उफंती लहरों को चीरते हुए किनारे जा पहुँचा वडोद्रा में हुई भारी बारिश के चलते सूबे के सबसे बड़े फर्डिलाइजर उत्पादक जी एस एफसी प्लांट को बंद करना पड़ गया पूरा प्लांट समंदर में तब्दील हो गया इसके परिसर में कमर तक पानी भर गया सैला प्लांट के पावर पैनल स्विच रूम तक पहुँच किया जिसके चलते प्लांट को बंद करना पड़ा विश्वमित्री नदी के ओवर्फलो करने से आसपास के इलाके पूरी तरह जलमगन हो गया आलम ये था कि लोग सडकों पर दोपहिया और कारे छोड़ कर कमर तक भरे पानी में पैदल चल कर घर पहुँचे इस दौरान वडोदरा फायर डिपार्टमेंट को लोगों से कॉल आते रहे और आम लोग भी वाट्सअप के जरिए मदद मांगते रहे तटी ये इलाकों को खाली कराना पड़ गया सेगणों लोगों को इंडियारफ की टीमें बोट के जरिए सुरक्षित जगा पहुचाती नजराएं वडोदरा में 16 घंटे में 20 इंच यानी लगभग 50.8 सेंटिमीटर बारिश होने से बार जैसे हालाद बन गए शेहर में बारिश का सालाना कोटा 96.5 सेंटिमीटर है यानी साल भर के कोटे का आधा पानी महज कुछ घंटों में बरस किया इसका नतीजा ये हुआ कि पूरा वडोदरा शेहर सेलाब पर तैरता नजराया जिन गलियों और सलकों पर लोगों का आना जाना होता था वहाँ नावे चलती नजराए भारी बारिश के चलते कई जगा पेड़ उख़ड कर सलक पर जागिरे जिससे सलक याताया ठपो गया रेल सेवाई भी पुरी तरह प्रभावित हुई पश्चमी रेलवे ने बताया कि शेहर से गुजरने वाली दर्जन भर ट्रेने रद्द कर दी गई है या उनका रूट बदल दिया गया रनवे पर पानी भर जाने से एयरपोर्ट भी बंद करना पड़ा और कुछ उड़ाने रद्द करनी पड़ी गुजरात सरकार ने प्रशासन को निर्देश दिये हैं कि जरूरत पड़े तो निचले हिस्सों में बसे और लोगों को बाहर निकाला जाए मुक्यमंत्री विजे रुपानी ने समीक्षा बैठक कर अधिकारियों को स्थिती पर नजर रकने के निर्देश दिये हैं चार अजार साले चार अजार से ज़्यादा लोग को इवेक्वेट किया है सलानतर किया है और सेफ जगह पर उनको पहुचाया है कल एक दिवाल गिरने से चार लोगों की मृत्यू हुई थी और बाकी कोई ऐसे जानानी भी नहीं है लेकिन पानी कम होने के बाद बरुडा पुन स्थापित होगा शेहर में बहने वाली विश्वामित्री नदी जो खत्रे के निशान से महस तीन फीट नीचे बह रही है इससे देखते हुए अलर्ट जारी किया गया है आलात को देखते हुए सभी सरकारी निची और वडोद्रा नगर निगम की ओर से संचालित स्कूलों में अगले आदेश तक छुट्टी घोशित कर दी गई है वेरो रिपोर्ट जी मीडिया